हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है 7-ज़िप कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है 7-ज़िप और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं 7-ज़िप का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको 32 बिट का EXE download करने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पे आपको 64 बिट का EXE download करने के लिए मिल जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, आप जिस भी पीसी या लैपटॉप के अंदर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके अंदर कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है सबसे पहले वो आपको पता कर लेना है। यदि आपको चेक करना नहीं आते तो चलिए मैं सबसे पहले वो बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। डेस्कटॉप के ऊपर आने के बाद यहाँ पे this PC दिखेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 32 बिट का EXE download करना है। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 64 बिट का EXE download करना है। वैसे आप 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम में 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई सा भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का ही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मेरे केस में यहाँ पे 64 बिट है तो मैं 64 बिट का एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अभी हम इसको क्लोज करते हैं, फिर से वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यदि आपको स्टेबल वर्जन डाउनलोड करना है तो यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको लेटेस्ट यानी बीटा वर्जन डाउनलोड करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। अब यदि आपके केस में 32 बिट होगा तो आप या तो यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा, या नहीं तो लेटेस्ट वर्जन चाहिए तो यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐसे ही यदि आपके केस में 64 बिट होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको लेटेस्ट वर्जन चाहिए तो यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं लेटेस्ट वर्जन ही डाउनलोड कर रहा हूँ, इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी EXE को सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE को ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और इस तरह से इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब यदि आप इस ईएक्सी को सेव करके रखना चाहते हो तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब यदि आप इसको चेक करना चाहते हैं इंस्टॉल हुआ या नहीं, इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है 7-Zip। 7-Zip टाइप करने के बाद इस तरह से यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो गया। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है, यानी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। यूज करने के लिए आपको क्या करना है, एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। एक मैं यहाँ पे फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर लिया। अब आपको क्या करना है, जिस भी फाइल या फोल्डर को आप जिप करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब या तो आप यहाँ पे क्लिक करके जिप फाइल बना सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, शो मोर ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आपको 7-Zip दिख जाएगा। यहाँ पे आपको माउस का कर्सर लेके जाना है तो यहाँ पे ये लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके इसको ऐड कर सकते हैं। ऐसे ही यदि आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आप राइट क्लिक करके यहाँ पे आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, यहाँ से आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारा फीचर भी है। इसके अंदर आप पासवर्ड लगा सकते हैं। किसी भी फाइल या फोल्डर को आप जिप करते हैं तो उसके अंदर आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। और इसके अंदर और भी बहुत सारा फीचर है। यदि आपको इसके ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर एक और वीडियो बना दूंगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.